हेलो दोस्तों, Brijraj Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं चने के सत्तू से पराठे बनाने जा रही हूँ, गुजिया वाले पराठे। यहाँ पर मैंने सत्तू ले लिया है 300 ग्राम, हरी मिर्च मैंने डाला है सात बारीक कटा हुआ, लहसुन डाले हैं बारह पंद्रह बारीक कटे हुए, अदरक का टुकड़ा भी मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया है। दो छोटे प्याज मैंने बारीक काट कर डाल दिए हैं, आधा चम्मच मैंने अजवाइन डाला और आधे चम्मच से थोड़ा सा कम मंगरेल। यहाँ पर मैं काला नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ थोड़ा सा, और ये साधारण नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार लेंगे दोनों। या एक भरवा मिर्च का अचार डालेंगे इसमें। अब इसमें हम डालेंगे तेल। यहाँ मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल कर कर रही हूँ। यहाँ मैं तीन चम्मच सरसों का तेल डाली हूँ। अब इसमें डालेंगे हम नींबू का रस। यहाँ पर हम एक नींबू का रस इसमें डालेंगे। अब मसालों को निकालेंगे और इस सत्तू में अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को। देखिए भरा भरा सा है। इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, दो से तीन चम्मच। हम ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। खाने वाले चम्मच से मैंने सिर्फ तीन चम्मच का ही पानी का इस्तेमाल किया है। ऐसे अच्छी तरह मिलाकर ढक देंगे। तब तक चलिए आटा गूँथ लेते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम आटा लिया है। इसमें मैंने कुआँ भी कर लिया। अब इसमें मैं पानी डाल रही हूँ। पानी से हम आटे को अच्छी तरह गूँथ लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और आटा गूँथते जाएंगे। इसको अच्छी तरह मसल मसल कर गूँथेंगे ताकि एकदम ये सॉफ्ट हो जाए। देखिए हमारे आटा एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब चकले पर सूखा आटा डालेंगे और एक छोटी सी लोई लेंगे। लोई बन जाए तो इस पर हम परथन लगा लेंगे और इस तरह गोला करके इसका हम रोटी तैयार कर लेंगे। रोटी हमारी बिल चुकी है। अब यहाँ हम सत्तू के मिश्रण को इसमें डालेंगे। एक बार चला लेते हैं मिश्रण को। यहाँ पर मैं दो चम्मच सत्तू के मिश्रण को डाल रही हूँ। इसे आधे भाग में हम सेट कर देंगे, रोटी के आधे भाग में, और ऊपरी वाले हिस्से को उठाकर हम आगे वाले हिस्सों में दबा देंगे। यहाँ हथेलियों से दाबते हुए अंदर का जो एक्स्ट्रा हवा है उसको हम बाहर निकाल देंगे। यहाँ साइड के उंगलियों से हम दाब देंगे साइड के भागों को। यहाँ हथेलियों से मैंने दागा, यहाँ उंगलियों से। अब कांटे वाले चम्मच के साथ इस पर हम डिजाइन बना देंगे। इसे हम गुजिया का आकार दे देंगे। देखिए हमारे गुजिया वाले पराठे बनकर तैयार हैं। तो अब इसे हम बेक करेंगे। तवा गर्म हो चुका है। फ्लेम स्लो रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे। इसे हम उलट देंगे। एक तरफ हल्का हल्का हो चुका है, अब दूसरी तरफ भी हम पकाएंगे। अब यहाँ रिफाइंड ऑयल मैंने इस्तेमाल किया है। तेल डालेंगे। आप तिल, तेल, घी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकती हैं। उलट पुलट कर हल्का ब्राउन जब हो जाए तब इन पराठों को हम निकाल लेंगे।
इन पराठों को हम चोखा और चटनी के साथ खाएंगे। यहाँ पर मैंने कटोरी में शेजवान चटनी लिया है और साइड वाले दूसरे कटोरी में मैंने चोखा को रखा है। तो इसको हम गोझिया वाले पराठों को तोड़ते हैं और शेजवान चटनी में लगाते हैं और खाते हैं। तो आप भी बनाइए और एंजॉय करिए गोझिया के पराठे।